हाई दोस्तों कैसे हैं आज 23 सेप्टेमर 2019 से अगास बैंग निफ्टी पर अब्डेट लेके आया था अच्छा गासा बैंग निफ्टी चला और आज की क्लोजिंग में देखेंगे जहां ओपें 30,000 पर हुआ था हाई लगाता है 30,801 कर और क्लोजिंग देता है कहीने कहीं 30,566 है एडवांसेस दस है डिक्लाइन दो है और कहीने कहीं आप दखेंगे कोटेक बैंक आइस्टेसी बैंक और एस्टेसी बैंक यह सब अपरे 52 विक हाई पर काम कर रहे हैं और यस बैंक थोड़ा से विक्रेस आज सभी जिगा देखेंगे इंडेक्स वगरा सभी अच्छे प्रफॉर्म करते में जरा है आपको सारे इंडेक्स में देखेंगे तो निप्टी के सब सभी इंडेक्स अच्छे परफॉर्म करते हुए हैं और इंडिया विक्स में कहीं के ना कि 16-17 परसंट उपर के और दिखाया है तो हो सकता है कि मार्केट में आप जान निप्टी पैंक में देखेंगे निप्टी आटो देखेंगे समी निप्टी आइटी और निप्टी फर्मा में थोड़ा सा विक्नेश रहा है कोई बाती है और निप्टी भी देखेंगे तो निप्टी 11600 पर क्लोज हुआ है 326 पर उपर की और जा करके आज मंगलवार है और बुद्ध और बेस पर दो ट्रेडिंग है तो हो सकता है कि एक बार यहां से आपको थोड़ा सा नीचे रिकवरी के और दिखाई जाए लेकिन वापस अक्टूबर का बाग मन जु रहेगा वो अच्छा रहेगा और चाहें तो जब यहां पर आपको सौट फॉल मिले तो आप बैंक निफ्टी या निफ्टी पर वापस आप और आपको अगर स्टॉब ला सकना है तो 2930 का रखिए 2900 का समय लीजे 3515 पर यहां से जो टॉब बना सकता है और पहला जो और भी बनाएगा यह लगवद 3700 के रास पास बनाएगा 3700 और वहां से जाएगा तो फिर 31000 और 31000 के राद 3600 की और जाता हुआ दिखेगा और अक्टूबर में यह जाएगा इसमें भी को प्रॉब्लम नहीं कि वह नहीं जाएगा तो उसको वहां पर जाना है बड़ 30,000 का इस्टाप्रस आप रख करके 31000 की और सोच सकते हैं अभी की एक्सपारी को देखते हुए हो सकता है एक बार मार्केट आपको नीचे जाते हुए दिखे और अगर टेरिवेटिव में देखने की कोशिस करें तो यहाँ पर 3700 अट बनी जो 26 तारी की एक्सपारी यह उसको लेकी बात कर रहा हूं अक्टूबर में मार्केट 3600 की और ज है इसका 3500 और आपको यहां पर जो लाश्रेटिट प्राइस है वह 400 का है पुट पे और अगर इधर देखें तो यहां पर 30,000 पर पाच लाग 16,000 का सपोर्ट यह से 5 लाग ऑपन पोजिशन आज ही बना हुआ है स्वाट की पोजिशन बनी सपोर्ट यहां पर पाच लाग 16, इसका 3500 पर यह 30,000 पर यह 30,000 पर पाच लेकिन जो मुझे लग रहा है वो सकता है एक बार यह उपर की ओर जाये तो जाये 3700 की ओर जाये नहीं तो वापस आपको एक बार शॉट कावरिंग इतनी चुकिशन बढ़ चुका है मार्केट तो वहां से पर 30,000 की ओर जाता हुआ आपको एक बर्दीक सकते हैं तो अगर 30,000 का जो लास्ट पर जाता है तो अगर इसको अगर यह उपर जाता है तो अब तीन ट्रेड लेना पूट की ओर पहला 30,000 का पूट लिजिए फिर उपर जाता तो और एक पूट ले लिजिए 500 पो लिजिए तो जो कि लगता नहीं लगता है कि अब जो है एकस्पाइरी को देखते हुए एक बार आपको यहां से ले सकता है लेकिन अगर को लॉंग टर्म के लिए सोच रहे हैं अक्टूर की एकस्पाइरी सोच रहे हैं तो 31,600 के आजपास जाकर के यहां पर होगा पहला 30,700 और 700 क्रोस करने लिजिए 300 पच से चाहें 30,800 के स्टापलोस से आप इसको नीचे 30,500 के पूट पर ध्यान दे सकते हैं 30,500 का जो पूट है वो आपको 400 रुपर के आसपास ट्रेड कर रहा है 20 का लॉट है आप देखेंगे 400 का है 20 का लॉट होता है बिस पॉन्टिटी का लॉट है चेंज इन ओपर इंडिस 650 से पूजिटीव है और बाइन यह 49,400 पर और 10,800 पर से ला रहा है तो कहीं हाई 1100 बता लो बनाया 340 का और लो की और ही क्लोज दिया है तो अगर यह आपको तोड़ा इस 500 का नीचे मिलता है 300 के असवास तो एक अच्छा रेट रहेगा वहां पर आप इसको फूट को ध्यान दे सकते हैं बट सिर्फ यह थ्रस्डे को एकस्पारी के विव से दिया जा रहा है अदर्वास यह strong है strong positive बना रहा चार्ट में कहीं रुका नहीं है और आज कि अगर hourly चार्ट को भी देखेंगे तो आवार्ली चार्ट को देखेंगे तो आप यहां से जब यह उपर लिया है उपर की और ही में नीचे नहीं आया है इसमें strongest है यह आपको ध्यान में रखना पड़ेगा और यहां पर भी 3700 अगर देखेंगे मंति वोलिंगर वेल को देखेंगे तो यहां पर जो 27597 के सपोर्ट है किसी भी आरत्र 27600 को ली तोड़ेगा या भी और उपर 3700 तक जो आपको बताए 3700 तर जा सकते हैं पोट्फोलिय में अगर देखें रिटर्ण की बात करें तो वन वीक में रिटर्ण में देखेंगे सारे बैंक फैडरल बैंक और सब्सक्राइब को मिला है वहीं पर यस बैंक विकली 17 परसंट निगेटिव आज के दिन भी निगेटिव दिया है तो यह बैंक में अच्छे परफॉर्म करते हुए नजर आ रहे हैं अच्छा परफॉर्मेंस है इनका और टेक्निकल सिगनल भी देखेंगे तो कही न कहीं य पाइंग है स्टेफ सिकी निट्रल है और अगर एक बार हम इसको अगर अगर देख लें तो यह अजब 26002,644 क्रोड की बाइंग किया था यह कहीं न कहीं यहां पर आएंग आए और देखिए फाई की बाइंग देखिए ने थोड़ा कब बाइंग किया है और इसके चलते मार्केट एक नए आयम की और चला गया इन सबों के बीच में एक स्क्रिप्ट है क्योंकि BPCL है और मुझे लग रहा है इसमें गाव्मेंट का कुछ एनाउंस्मेंट आ रहा है कि यह साथ प्राइडिजिशन की और जाएगा तो आपको यह कहीं न कहीं 541 की और जाता हुआ दिख सकता है अभी दिशेंटली और सब्सक्राइड की क्लोजिन तो बीचल की चार सो पचास रुब्य का सब्सक्राइड है 47 पॉइंट उपर गया हुआ है 11 परसंट के नसी में रिटन है ओपन वाद 413 पे और पहना कई हाई लगाया इसने 463 का 412 का लो लगाया तो यह अपने हाइड की और ही काम कर रहा है और अच्छा है स्क्रिप्ट है और यहां से भी अभी यह उपर जाते हुए आपको दिखेगा और 400 के स्टॉप लोस से पहला 450 अगर यह क्रॉस किया हुआ है तो आपको यहां से कहीं नहीं कहीं स्टेजिक इन्वेस्टमेंट सेल की बात आ रही है और टॉप गिनर में भी देख सब्सक्राइब के साथ तो निप्टी पैंक में एक पोजिटिव सिंगनल है कि पोजिटिव सिंगनल के साथ यहां पर वर्क कर रहा है और अभी थोड़ा हो सकता है कि एक स्पारी को ले करके यह आपको नीचे की और जाए अधरवाइस और अगर जब नीचे मिने तो आपको 30,000 का कॉल वापस आप चाहें जब नीचे जाए तो 30,000 की कॉल को वापस आप देख सकते हैं जो कि अच्छा प्रिमियम साथ लास्ट महिने में अक्टूबर इंट तक अच्छी क्लोजिंग देगा एक्टिस साथ सो उननतर तक जा सकता है लेकिन अभी नहीं अभी यह हो सकता है एक तिस साथ सो का इस्टापलोस से लिए हैं तो इसके लिए आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा फोल्ड की पोजिशन में रह सकते हैं मेरा कोई भी बाइंग सेलिंग रेकॉम्डेशन नहीं जो में करें आप अपने अपने से बात करने के बाद ही करें और जब आपको 31 सक्टूबर का बाइक करना होगा जब आपको यह नीचे की और पास्पास मिल रहा है तो वहांपर भाई कीहिजिए और नहीं अगर यह नीचे जाता है और नीचे जाता है तो वहराऊंपर और अगर आपने 30,000 बाई किया माल लिजी 600 700 के असपास बाई के 800 के आसपास और वहां से वापस वह 500 पॉंट 1000 पॉंट करता है तो फिर आपको उसको अवरेज नहीं करना है उसके नीचे 1000 पॉंट को लेना है वो भी आपको 600 700 लेना है ऐसे करके आप कम से कम 3 लोट लेने की को पॉंट करें ताकि जब वो अपसाइड ले तो आपको अच्छा रेट देते हुए निकले आपको तो प्राइस पॉंट कॉल में ही राना पॉजेटिव है लेकिन एक स्पारी को देखते हुआ हो सकता है कि एक बार यह थोड़ा सा नीचे 30-300-300-200 तक जाते हुए आपको दि पॉजेटिव ब्रोथ है अभी तो अच्छा देख रहा है और अक्टूबर भी अच्छा ही दिखेगा लेकिन मेरा कोई भी बाइंग और सेलिंग रेकॉंबनेशन बैंग निफ्टी में अभी नहीं है आप चाहें तो अपनी फाइनसे डवाइसे से बात करके इस पर पोजि